नमस्कार साथियों, मैं Deepankar Raj आप सभी का फिर से अपने इस YouTube channel पर स्वागत करता हूं और आप सभी को आपकी आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए शुभकामनाएं देता हूं। पिछले वीडियो में हमने एलटी भर्ती परीक्षा हेतु शिक्षण अभिरुचि से संबंधित 50 प्रश्नों को हल किया था। आज मैं उसी का दूसरा भाग आपके सामने लेकर आया हूं, जिसमें हम एलटी भर्ती परीक्षा से संबंधित शिक्षण अभिरुचि के अगले 50 प्रश्नों को हल करेंगे। से एलटी भर्ती परीक्षा हेतु शिक्षण अभिरुचि से संबंधित बहुविकल्पी प्रश्नों को हम इस वीडियो में देखेंगे। पिछले वीडियो में हमने पचास प्रश्नों को हल किया था, उसी का दूसरा भाग मैं आज आपके सामने लेकर आया हूं। आप इनका अधिक से अधिक अभ्यास करेंगे तो तो आपकी तैयारी बिल्कुल अच्छी हो जाएगी और मैं आने वाले समय में भी ऐसे वीडियो मैं अपलोड करता रहूँगा, जिससे कि आपकी तैयारी बिल्कुल अच्छी हो जाए। जैसे ही लॉकडाउन खुलेगा, परीक्षाओं की घोषणाएँ होंगी और उस समय आपके पास समय नहीं होगा, तो इसलिए अभी जो समय आपको मिला है लॉकडाउन का, उसका आप भरपूर उपयोग कीजिए और अपना प्रयासों को जारी रखिए, ठीक है। तो मैं इसकी शुरुआत करता हूँ, जिसमें हम शिक्षण अभिरुचि के 50 प्रश्नों को हल करेंगे। पिछले वीडियो में हमने 50 प्रश्न हल किए थे, उसी का दूसरा भाग आ, आपके सामने मैं लेकर आया हूँ। तो मैं इसकी शुरुआत करता हूँ। हाँ, तो शिक्षण अभिरुचि से संबंधित 50 प्रश्न आज हम इस वीडियो में हल करेंगे। शिक्षण अभिरुचि से संबंधित बहुविकल्पी प्रश्न। तो पहले हमने 50 प्रश्न हल किए थे, आज मैं इक्यावनवें प्रश्न से इसकी शुरुआत करूंगा। तो पहला प्रश्न है, अनुशासन भंग करने वाले छात्र को दिया गया दंड ऐसा होना चाहिए कि, देखिए, अनुशासन भंग करने वाले छात्र को दिया गया दंड ऐसा होना चाहिए कि, इसके विकल्प हैं, भय के कारण कोई छात्र अनुशासन भंग ना करे, वह छात्र हमेशा उसकी याद करके कांप जाए, दंड पाने वाला छात्र अपने को सुधार ले तथा स्कूल भर में उसकी चर्चा हो। ठीक है, तो इसमें से जो विकल्प सही होगा वो होगा विकल्प सी। ठीक है, कि उसका दंड ऐसा होना चाहिए कि दंड पाने वाला जो छात्र है अपने आप को सुधार ले। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, किंडर गार्टन स्कूल सबसे पहले किस देश में खोले गए थे? किंडरगार्टन स्कूल सबसे पहले किस देश में खोले गए थे? तो इसका सही विकल्प है विकल्प सी। तो किंडरगार्टन स्कूल सबसे पहले जर्मनी में खोले गए थे। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भाषा भाषा सीखने का प्रभावी उपाय है, इसके विकल्प हैं पाठ्य पुस्तकें पढ़ना, सहायक पुस्तकें पढ़ना, अखबार पढ़ना या वार्तालाप करना। तो इसका जो सही विकल्प है वो है विकल्प डी। ठीक है, भाषा सीखने का सबसे प्रभावी उपाय क्या है? वार्तालाप करना। अगला प्रश्न के अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, छात्रों के चरित्र निर्माण में सबसे अधिक महत्वपूर्ण भूमिका किसकी होती है? छात्रों के चरित्र निर्माण में सबसे अधिक महत्वपूर्ण भूमिका किसकी होती है? इसके विकल्प हैं अध्यापक के उपदेशों की, स्वयं अध्यापक के आदर्श चरित्र की, महापुरुषों की जीवन गाथा पढ़ाने की या धार्मिक शिक्षा की। तो इसका जो सही विकल्प होगा वो होगा विकल्प बी, स्वयं अध्यापक के आदर्श चरित्र के। ठीक है, क्योंकि छात्र हमेशा अपने अध्यापक को देखते हैं, अध्यापक को फॉलो करते हैं, तो छात्र तो छात्र में परिवर्तन उसके चरित्र में तभी आ, आ सकता है जब वो अध्यापक के अच्छे चरित्र से प्रभावित हो। ठीक है, तो छात्रों के चरित्र निर्माण में सबसे अधिक महत्वपूर्ण भूमिका स्वयं अध्यापक के आदर्श चरित्र की होती है। अगला प्रश्न देखते हैं। हाँ, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शिक्षण विधियों में से कौन सी विधि वास्तविक अनुभवों को प्रदान करने के दृष्टिकोण से उत्तम है? ठीक है, निम्नलिखित में शिक्षण विधियों में से कौन सी विधि वास्तविक अनुभवों को प्रदान करने के दृष्टिकोण से उत्तम है? तो इसके विकल्प हैं भ्रमण विधि, प्रोजेक्ट विधि, भाषण विधि, पाठ्य पुस्तक विधि। तो इसका सही विकल्प है विकल्प ए, भ्रमण विधि। भ्रमण किसी भी क्षेत्र का भ्रमण करने पर छात्र वहाँ की परिस्थितियों से बिल्कुल प्रत्यक्ष रूप से संपर्क में आता है परिस्थितियों के, और इस प्रकार अपने वास्तविक अनुभवों से वो छात्र सीखता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, निःशुल्क और अनिवार्य प्राइमरी शिक्षा लागू होने के फलस्वरूप, इसके विकल्प हैं बालकों में साक्षरता बढ़ी है, ग्रामीण क्षेत्रों में साक्षरता बढ़ी है, देश में साक्षरता बढ़ी है, या ये सभी। तो इसका जो सही विकल्प होगा विकल्प डी। ठीक है, तो निःशुल्क और अनिवार्य प्राइमरी शिक्षा लागू होने के फलस्वरूप बालकों में साक्षरता बढ़ी है, ग्रामीण क्षेत्रों में साक्षरता बढ़ी है, देश में साक्षरता बढ़ी है, अर्थात ये सभी विकल्प सही हैं। इसका विकल्प डी सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, नर्सरी स्कूलों की शुरुआत किसने की थी? ठीक है, तो इसके विकल्प हैं Dalton, John Dewey, Froebel, Annie Besant. तो इसका सही उत्तर है विकल्प सी, फ्राबेल, यानी नर्सरी स्कूलों की शुरुआत फ्राबेल ने की थी। अगला प्रश्न, शिक्षा के क्षेत्र में सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व अभिरुचि है, यह विचार किसका था? ठीक है, शिक्षा के क्षेत्र में सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व अभिरुचि है, यह विचार किसका था? इसका विकल्प हैं रूसो, मारिया मॉन्टेसरी या मैकडूगल या टीपी नन। तो इसका जो सही विकल्प है वो वह विकल्प डी, वह ये है टीपी नन। शिक्षा के क्षेत्र में सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व अभिरुचि है, यह विचार टीपी नन का है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। हाँ, अगला प्रश्न है, आजकल के आवासीय स्कूलों की तरह भारतीय पद्धति के स्कूल थे। यानी आजकल के आवासीय स्कूलों की तरह जो भारतीय पद्धति के स्कूल थे वे क्या थे? मदरसे, आश्रम, गुरुकुल या मकतब। ठीक है, तो इसका सही विकल्प क्या होगा? विकल्प सी यानी गुरुकुल। ठीक है, गुरुकुल में आवासीय बच्चों को आवास सुविधा भी दी जाती थी। तो आजकल के जो आवासीय स्कूलों की तरह ही ये गुरुकुल शिक्षा पद्धति प्राचीन काल में प्रसिद्ध थी। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में स्त्री शिक्षा के एक महान समर्थक थे, कौन थे? महात्मा गांधी, रविंद्रनाथ टैगोर, कार्वे या अरविंदो। तो इसका सही विकल्प है विकल्प सी कार्वे। ठीक है, अगला विकल्प देख, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, बच्चों का प्रथम अध्यापक कौन होता है? उनका अपना चेतन मन, उनका पर्यावरण, उनके माँ-बाप या अध्यापक। तो इसका सही विकल्प क्या होना चाहिए? विकल्प सी। तो बच्चों का प्रथम अध्यापक उनके माँ-बाप होते होते हैं। अगला प्रश्न, शिक्षण का कार्य विकल्प है हर व्यक्ति कर सकता है, हर व्यक्ति के वश का नहीं, पढ़ा लिखा व्यक्ति कर सकता है, बहुत से शिक्षक भी नहीं कर पाते। तो इसका जो सही विकल्प है विकल्प बी। ठीक है, हर व्यक्ति के वश का नहीं। ठीक है, सिक्सटी टू यानी बासठ का बी है। अगला प्रश्न देखते हैं। हाँ, अगला प्रश्न है, सीखने का प्रमुख तत्व या सीखने का मुख्य तत्व है सीखने की इच्छा, अनुकूल परिवेश, प्रेरणा, ये सभी। तो इसका सही विकल्प होगा विकल्प डी। ठीक है, सीखने की इच्छा भी होनी चाहिए, अनुकूल परिवेश भी होना चाहिए और प्रेरित भी अगर छात्र हो तो वो सीख सकता है। तो इसका विकल्प डी सही होगा, अर्थात ये सभी विकल्प सही हैं। अगला प्रश्न, अच्छे शिक्षक को किसका ज्ञान होना चाहिए? शिक्षा मनोविज्ञान का, बाल मनोविज्ञान का, व्यवहारिक मनोविज्ञान का या ये सभी। तो इसका उत्तर होना चाहिए विकल्प डी, यानी इन सभी का ज्ञान होना चाहिए। शिक्षा मनोविज्ञान का भी ज्ञान होना चाहिए, बाल मनोविज्ञान का भी ज्ञान होना चाहिए, व्यवहारिक मनोविज्ञान का भी ज्ञान होना चाहिए, अर्थात ये सभी, इन सभी का ज्ञान एक अच्छे शिक्षक को होना चाहिए, अर्थात इसका विकल्प डी सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, हम्म। अगला प्रश्न है, डेवी के अनुसार शिक्षा एक सामाजिक आवश्यकता है, वैयक्तिक आवश्यकता है, मनोवैज्ञानिक आवश्यकता है या सैद्धांतिक आवश्यकता है? तो इसका विकल्प होगा विकल्प सी, मनोवैज्ञानिक आवश्यकता है। ठीक है, विकल्प सी। ठीक है, अगला प्रश्न है, खेल के माध्यम से शिक्षा, जो खेल के माध्यम से जो शिक्षा दी जाती है वो वो, वो कैसी होती है? मनोवैज्ञानिक है, अमनोवैज्ञानिक है, रचनात्मक प्रवृत्ति को दबाती है या समूह प्रवृत्ति को दबाती है? तो इसका जो सही विकल्प होगा क्या होगा? विकल्प ए। खेल के माध्यम से भी शिक्षा जो दी जाती है वो भी मनोवैज्ञानिक है, क्योंकि छात्र खेल के माध्यम से खेल के अनुभवों को अपने मन मस्तिष्क में बिठाकर सीखता है। ठीक है, आगे चलते हैं। हाँ, अगला प्रश्न है, शिक्षा की खेल विधि का अर्थ है। विकल्प है खेल क्रियाओं द्वारा शिक्षा, खेल क्रियाओं द्वारा मनोरंजन, खेल की शिक्षा या क्रियाशीलता पर जोर। तो इसका विकल्प होगा विकल्प ए। ठीक है, विकल्प ए सही है। तो खेल शिक्षा की खेल विधि का अर्थ है खेल क्रियाओं द्वारा शिक्षा। ठीक है, अगला प्रश्न, पाठ योजना तभी सही बन सकेगी जब शिक्षक को विकल्प है छात्रों के पूर्व ज्ञान का पता हो, विभिन्न शिक्षण विधियों का ज्ञान हो, शिक्षण सिद्धांतों का ज्ञान हो या ये सभी। तो इसका विकल्प होगा विकल्प डी, अर्थात पाठ योजना तभी सही बनेगी जब छात्रों को के पूर्व ज्ञान का पता हो, विभिन्न शिक्षण विधियों का ज्ञान हो, शिक्षण सिद्धांतों का ज्ञान हो। ठीक है, तो एक पाठ योजना आपने बनाई होगी, जब पाठ योजना तभी सही बन सकेगी जब इतने जब छात्रों को पूर्व ज्ञान का पता हो, विभिन्न शिक्षण विधियों का ज्ञान हो, शिक्षण सिद्धांतों का ज्ञान हो, तो अर्थात इसके सभी विकल्प सही हैं। इसका विकल्प डी सही होगा, ये सभी। आगे चलते हैं। हाँ, अगला प्रश्न है, अभ्यास से क्या होता है? ठीक है, इसके विकल्प हैं ज्ञान प्राप्त होता है, ज्ञानेंद्रियों का प्रशिक्षण होता है, याद होता है, गृह कार्य नियमित करने की आदत पड़ती है। तो इसका विकल्प है, विकल्प जो सही होगा वो होगा विकल्प बी। ठीक है, अभ्यास से ज्ञानेंद्रियों का प्रशिक्षण होता है। ठीक है, अगला प्रश्न, छात्रों के आवेगों का दमन करने से संभवतः क्या होता है? वे अनुशासन मानने लगते हैं, उनमें विद्रोह भावना पनपने लगती है, उनकी सृजनात्मक शक्ति कुंठित होती है, या इसका विकल्प डी है, बी और सी दोनों। तो इसका सही विकल्प होगा विकल्प डी। ठीक है, उनमें विद्रोह की भावना पनपने लगती है और इसके अलावा उनकी जो सृजनात्मक शक्ति है वो भी कुंठित होने लगती है, ये भी सही है। तो अर्थात इसके विकल्प बी और सी दोनों सही होंगे, विकल्प डी इसका सही है। अगला प्रश्न देखते हैं।
हाँ, अगला प्रश्न है, शिक्षा में प्रयोजनवाद की विचारधारा का प्रवर्तक कौन था? क्लेपेट्रिक, पेस्टालॉजी, विलियम जोन्स या जॉन डीवी। ठीक है, तो इसका जो विकल्प सही होगा विकल्प सी, विलियम जेम्स है, जोन्स नहीं, सॉरी। शिक्षा में प्रयोजनवाद की जो विचारधारा के प्रवर्तक थे विलियम जेम्स। ठीक है, अगला प्रश्न, शिक्षण की डाल्टन विधि आरंभ करने का श्रेय किसे है? विकल्प है जॉन डाल्टन, पार्कहर्स्ट, किलपैट्रिक और पेस्टालॉजी। तो आ, इसका जो सही विकल्प है वो क्या है? विकल्प बी, पार्कहर्स्ट। देखो यहाँ पर कंफ्यूज करने के लिए डॉक्टर डाल्टन भी दिया हुआ है। तो शिक्षा की जो डाल्टन विधि आरंभ करने का श्रेय वो पार्कहर्स्ट को है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, शिक्षा मनोविज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? ठीक है, तो शिक्षा मनोविज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? हर्बर्ट या स्पेंसर, पेस्टालॉजी और डेवी इसके विकल्प हैं। इनमें से जो सही विकल्प है वो है विकल्प ए, हर्बर्ट। ठीक है, शिक्षा मनोविज्ञान का जनक हर्बर्ट को माना जाता है। अगला प्रश्न, बच्चों के लिए सबसे उत्तम शिक्षक वह है जो स्वयं बालक जैसा हो, यह कथन किसका है? यह कथन किसका है? मैकेन, अरस्तु, रूसो या जॉन लॉक। इनमें से विकल्प कौन सा सही है? इसमें विकल्प है विकल्प ए सही है। ठीक है, बच्चों के लिए सबसे उत्तम शिक्षक वह है जो स्वयं बालक जैसा हो, यह कथन मैकेन का है, मैकेन का है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं।
दबाव बनाया ना उसने। वैसे मुझ पर भी दबाव बना रहा मैंने कहा ऐसा नहीं होता। मेरी दो बात हुई।
हाँ, अगला प्रश्न है, कक्षा में संप्रेषण की सबसे शक्तिशाली बाधा है बाहरी हस्तक्षेप, शिक्षण सामग्री का अभाव, शिक्षक के स्तर पर भ्रांति और कक्षा में शोरगुल। ठीक है, तो कक्षा में संप्रेषण की सबसे शक्तिशाली भाषा क्या है? बाहरी हस्तक्षेप हो सकता है, या शिक्षण सामग्री का अभाव होता है, शिक्षक के स्तर पर भ्रांति होता है, या कक्षा में शोरगुल। तो ये कौन सी बाधा इसमें सबसे शक्तिशाली है? तो इसका विकल्प होगा विकल्प सी, शिक्षक के स्तर पर भ्रांति। अगर शिक्षक के स्तर पर कुछ कंफ्यूज है तो उससे अनुशासन आ, में अनुशासन बाधित हो सकता है और संप्रेषण की सबसे शक्तिशाली ये बाधा हो सकती है, क्योंकि इस छा, इससे छात्रों में शिक्षक के ज्ञान का संप्रेषण में बाधा आएगी। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, प्रभावकारी शिक्षण फलन है। विकल्प हैं स्पष्ट एवं यथातथ्य संप्रेषण का, उचित कक्षा अनुशासन का, नियमित अध्ययन का और कक्षा में अविलंब नियमित रूप से आना। तो इसका जो सही विकल्प होगा वो होगा विकल्प ए, स्पष्ट एवं यथातथ्य संप्रेषण का। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, छोटे बच्चों के लिए शिक्षा का माध्यम होना चाहिए मातृभाषा, अंग्रेजी भाषा, क्षेत्रीय भाषा या राष्ट्रभाषा। तो इसका सही विकल्प होगा विकल्प ए। ठीक है, छोटे बच्चों के लिए जो शिक्षा का माध्यम होना चाहिए वो उसकी मातृभाषा होनी चाहिए। अगला प्रश्न, संदर्भ पुस्तकों एवं अन्य पाठ्य सामग्रियों के अध्ययन से क्या लाभ है? यानी संदर्भ पुस्तकों एवं अन्य पाठ्य सामग्रियों के अध्ययन से क्या लाभ है? तो जो इसका सही विकल्प, इसके जो विकल्प पढ़ लेते हैं पहले। ज्ञान में व्यापकता आती है, परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त होते हैं, आनंद प्राप्त होता है, निर्णय शक्ति का विकास होता है। तो जो इसका सही विकल्प होगा विकल्प ए होगा। इसका मतलब कि ज्ञान में व्यापकता आती है। संदर्भ पुस्तकों एवं अन्य पाठ्य सामग्रियों के अध्ययन से ज्ञान में व्यापकता आती है। ठीक है, आगे चलते हैं।
तीन दिन का रास्ता दूँ
हाँ, अगला प्रश्न देखते हैं हम। अगला प्रश्न है, गणित शिक्षण के लिए निम्न में से कौन सी संप्रेषण रणनीति सर्वाधिक उपयुक्त है? गणित शिक्षण के लिए निम्न में से कौन सी संप्रेषण रणनीति सर्वाधिक है? इसके विकल्प है निरंतर गद्य रणनीति, निरंतर तालिका, निरंतर गद्य रणनीति, निर्णय तालिका, एल्गोरिदम और या स्व स्व स्वन्वेषण रणनीति। ठीक है, स्वन्वेषण रणनीति। तो इसमें से कौन सा विकल्प सही होगा? इसका विकल्प जो सही होगा वो है एल्गोरिदम। ठीक है, अगला प्रश्न, छात्रों में आपराधिक छात्रों में आपराधिक प्रवृत्ति एवं युवा अपराधिता का प्रमुख कारण है आवश्यकताओं की पूर्ति न होना, मानसिक मंदता और कुसमायोजन या ये सभी। तो इसका जो विकल्प होगा सही वो विकल्प डी होगा। ये सभी ये सभी कारण छात्रों में आपराधिक प्रवृत्ति को बढ़ाने में ये सभी ये सभी फैक्टर काम करते हैं। यानी आवश्यकताओं की पूर्ति ना होना भी सही है, मानसिक मंदता भी है और कुसमायोजन भी ये इसके अंतर्गत आता है कि इतने फैक्टर अगर हों तो छात्र में आपराधिक प्रवृत्ति का जन्म होता है और वो बढ़ सकती है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, शिक्षक की योग्यताओं, प्रयासों एवं उसके व्यवहार का सही मूल्यांकन किया जा सकता है प्रधानाचार्य द्वारा, उसके साथियों द्वारा, उसके छात्रों द्वारा या विशेषज्ञों द्वारा। ठीक है, तो इसका विकल्प जो सही होगा विकल्प सी। ठीक है, शिक्षक की योग्यताओं, प्रयासों एवं उनके व्यवहार का सही मूल्यांकन उसके छात्रों द्वारा ही किया जा सकता है। अगला प्रश्न, प्राचीन काल में औपचारिक शिक्षा का स्वरूप क्या था?
बौद्धिक कौशल का विकास, धार्मिक संस्कारों का ज्ञान, मानव मूल्यों का संप्रेषण या व्यावसायिक शिक्षा। तो इसका सही विकल्प है विकल्प बी, धार्मिक संस्कारों का ज्ञान। ठीक है, उसमें धर्म पर काफ़ी ध्यान दिया जाता था और धार्मिक संस्कारों का ज्ञान शिक्षा का एक बिल्कुल अंग था। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड नामक कार्यक्रम किसके लिए है? प्राइमरी स्कूलों के लिए है, मिडिल स्कूलों के लिए है, सेकेंडरी स्कूलों के लिए है या सभी स्कूलों के लिए है? तो जो इसका सही उत्तर होगा वो विकल्प ए होगा। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड नामक कार्यक्रम प्राइमरी स्कूलों के लिए है। ठीक है, अगला प्रश्न, स्कूल अनुशासन में निम्न में से किसे प्राथमिकता दी जाती है? नापसंदीदा व्यवहारों पर अंकुश, छात्रों का योजनाबद्ध विकास, प्रधानाचार्य के आदेशों का अनुपालन, सामाजिक नियमों का सहर्ष परिपालन। ठीक है, तो इसमें से जो जो सही विकल्प होगा वो होगा विकल्प डी। ठीक है, सामाजिक नियमों का सहर्ष परिपालन। ठीक है, स्कूल अनुशासन में निम्न में से किसे प्राथमिकता दी जाती है, यानी सामाजिक नियमों का सहर्ष परिपालन, क्योंकि विद्यालय भी एक लघु समाज की तरह कार्य करता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, आधुनिक अनुशासन का मौलिक दर्शन है होना इच्छित व्यवहारों होना इच्छित व्यवहारों का पुनर्वलन, नियमों का कड़ाई से पालन, स्वस्थ मार्गदर्शन एवं परामर्श, स्कूलों को शोरमुक्त करना। तो इसमें जो से जो सही विकल्प होगा वो विकल्प सी होगा, यानी स्वस्थ मार्गदर्शन एवं परामर्श, ये आधुनिक अनुशासन का मौलिक दर्शन है। अगला प्रश्न, शिक्षक के किस गुण को छात्र सबसे अधिक पसंद करते हैं? उसकी निष्पक्षता, उसका रौब, उसकी समय की पाबंदी, उसकी अनुशासन प्रियता। तो जो इसका सही विकल्प होगा विकल्प ए होगा, उसकी निष्पक्षता, यानी हर छात्र के साथ समान व्यवहार, इस गुण को छात्र सबसे अधिक पसंद करते हैं। ठीक है, शिक्षक के किस गुण को छात्र सबसे अधिक पसंद करते हैं वो है विकल्प ए, उसकी निष्पक्षता। अगला प्रश्न देखते हैं। हाँ, अगला प्रश्न है, अध्यापक के रूप में आप छात्रों की निजी समस्याएँ, विकल्प हैं कदापि नहीं सुनेंगे, सदैव सुनेंगे, सुनकर प्रधानाध्यापक को बता देंगे, तभी सुनेंगे जब आ, कोई विशेष हो। ठीक है, तो इसका जो सही विकल्प होगा वो होगा विकल्प बी। ठीक है, एक शिक्षक के रूप में या अध्यापक के रूप में आप छात्रों की निजी समस्याओं को सदैव सुनेंगे। ठीक है, अगला प्रश्न, अध्यापक बनने के बाद आपके विचारानुसार हर अध्यापक के घर पर किस वस्तु का होना जरूरी है? पुस्तकालय, सजा हुआ ड्राइंग रूम, टेलीविज़न या ये सभी। ठीक है, तो इसका सही विकल्प क्या है, देखने से पता लग रहा है पुस्तकालय, यानी विकल्प ए सही है।
एक अध्यापक के बनने के बाद विचारानुसार हर अध्यापक के घर में पुस्तकालय का होना आवश्यक है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं।
जितना मैंने जहाँ तक कहा है वहाँ तक अपन सोचो।
अगला प्रश्न है, शिक्षा के स्तर को ऊंचा उठाने के लिए निम्नलिखित में से क्या आवश्यक है? तो ये है क्या आवश्यक है? पाठ्य पुस्तकों का सतत मूल्यांकन, पाठ्यक्रम में संशोधन, छात्रों का सतत मूल्यांकन या अध्यापकों का उच्च वेतन। तो ये जो इसका सही विकल्प है विकल्प सी है, छात्रों का सतत मूल्यांकन। ठीक है, शिक्षा के स्तर को ऊंचा उठाने के लिए छात्रों के का सतत मूल्यांकन आवश्यक है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, अध्यापक का कार्य छात्रों में पढ़ाई के प्रति ए विश्वास पैदा करना है, लगाव पैदा करना है, आस्था पैदा करना है या अनुराग पैदा करना है। तो इसका जो सही विकल्प होगा वो होगा विकल्प डी, अनुराग पैदा करना है। ठीक है, अध्यापक का कार्य छात्रों में पढ़ाई के प्रति अनुराग पैदा करना है, इसका विकल्प डी सही होगा। ठीक है, आगे चलते हैं। हाँ, अगला प्रश्न देखते हैं, कक्षा शिक्षण में दृश्य सामग्री का प्रयोग करने में आप किस बात का ध्यान रखेंगे? उसे नाटकीय ढंग से प्रस्तुत करेंगे, उसके बारे में बच्चों को पहले से पता ना हो, वह बच्चों को अज्ञात से ज्ञात की ओर ले जाने वाली हो, वह पाठ्य वस्तु के अनुरूप हो। तो जो इसका सही विकल्प होगा विकल्प डी होगा कि वह पाठ्य वस्तु के अनुरूप हो। आप वही शिक्षण साम वही दृश्य सामग्री या श्रव्य सामग्री जो भी आप सहायक सामग्री शिक्षण कार्य में प्रयोग करते हैं वह पाठ्य वस्तु के अनुरूप होना चाहिए। ठीक है, अगर वह पाठ्य पाठ्य वस्तु के अनुरूप नहीं होगा तो उसका कोई महत्व नहीं है। अगला प्रश्न, छात्रों का विश्वास प्राप्त करने हेतु शिक्षक को उसके साथ माता जैसा व्यवहार करना चाहिए, मित्र जैसा व्यवहार करना चाहिए, गुरु जैसा व्यवहार करना चाहिए, पिता जैसा व्यवहार करना चाहिए। तो इसमें जो सही विकल्प होगा वो विकल्प बी होगा, मित्र जैसा व्यवहार करना चाहिए। ठीक है, छात्रों का विश्वास प्राप्त करने हेतु शिक्षक को छात्रों के साथ मित्र जैसा व्यवहार करना चाहिए। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, छात्रों में किसका विकास आपकी दृष्टि में सबसे महत्वपूर्ण है? काम में लगन, धर्मानुराग, श्रम का महत्व, आत्मविश्वास। जो इसका सही विकल्प होगा वो होगा विकल्प डी, आत्मविश्वास। छात्रों में आत्मविश्वास का विकास सबसे महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने कहा था प्रेरणा, यानी ये कहा कहा था होना चाहिए, प्रेरणा छात्र में रुचि उत्पन्न करने की कला है। निम्नलिखित में से किसने कहा था कि प्रेरणा छात्र में रुचि उत्पन्न करने की कला है? इसके ऑप्शन है थॉमसन, रविन्द्रनाथ टैगोर, मैकाले, कोठारी। जो इसका सही विकल्प है वो है विकल्प ए, थॉमसन। थॉमसन ने कहा था कि प्रेरणा छात्र में रुचि उत्पन्न करने की कला है। ठीक है, आगे चलते हैं।
हाँ, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, कठिन शब्दों का अर्थ समझने का व्यवहारिक ढंग है। उसका पर्यायवाची शब्द बताना, उसको वाक्य में प्रयोग करके बताना, उनका विलोम शब्द बताना या ये सभी। तो जो इसका सही विकल्प होगा विकल्प डी होगा सभी। उसका पर्यायवाची शब्द समझाकर आप आ, उसके अर्थ को बता सकते हैं, उसको वाक्य में प्रयोग करके बता सकते हैं, उसका विलोम शब्द बताकर बता सकते हैं, अर्थात ये सभी सही हैं, विकल्प डी सही होगा। अगला प्रश्न, ऋग्वेद में कहा गया है कि शिक्षा समाज सभ्य समाज का लक्षण है, विद्या है, जीवन का अंतिम लक्ष्य है, प्रकाश का स्रोत है। तो इसका जो विकल्प होगा विकल्प ए होगा। ठीक है, विकल्प ए होगा, यानी सभ्य समाज का लक्षण है। ऋग्वेद में कहा गया कि शिक्षा सभ्य समाज का लक्षण है, विकल्प ए सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, शिक्षा संस्कृति का परिरक्षण ही नहीं करती वरन उसको समृद्धि भी बनाती है, लोक रंजक बना भी बनाती है, आध्यात्मिक आध्यात्मिक भी बनाती है, परिभाषित भी करती है। ठीक है, तो जो इसका विकल्प सही होगा वो होगा विकल्प ए, यानी समृद्धि भी बनाती है। शिक्षा संस्कृति का परिरक्षण ही नहीं करती वरन उसको समृद्धि भी बनाती है। अगला प्रश्न देखते हैं, गांधी जी की बेसिक शिक्षा का उद्देश्य बालक को ज्ञान का सागर बनाना था, अहिंसा और सत्य के का पाठ पढ़ाना था, समाज की आवश्यकताओं के अनुरूप ढालना था और सत्य का साक्षात्कार करना था। तो जो इसका विकल्प सही होगा विकल्प सी होगा। जो गांधी जी की वर्धा योजना अगर आपने पढ़ी होगी तो जो उसका उद्देश्य था वो था समाज की आवश्यकताओं के अनुरूप ढालना। ठीक है, आगे चलते हैं। हम्म, अगला प्रश्न है, मनोविज्ञान विचारधारा का प्रमुख प्रवर्तक किसे माना जाता है? ये माना होना चाहिए, किसे माना जाता है? मनोविज्ञान यानी मनोविश्लेषण, सॉरी मनोविश्लेषण विचारधारा का प्रवर्तक किसे माना जाता है? करेन हॉर्नी, थॉर्नडाइक, फ्राबेल या सिगमंड फ्रायड। तो इस तो इसका जो सही विकल्प है वो है विकल्प डी, सिगमंड फ्रायड। ठीक है, मनोविश्लेषण विचारधारा का प्रमुख प्रवर्तक सिगमंड फ्रायड को माना जाता है, विकल्प डी सही है। अगला प्रश्न देखते हैं, शिक्षण में भिन्न भिन्न शिक्षण विधि का प्रयोग करने से क्या होता है? छात्रों का ध्यान केंद्रित रहता है, छात्रों को भली प्रकार समझ में आता है, कक्षा की पढ़ाई रोचक बन जाती है या ये सभी। ठीक है, तो इसका जो विकल्प सही होगा विकल्प डी, अर्थात इसके सभी विकल्प सही हैं। छात्रों का ध्यान केंद्रित रहता है, छात्रों को भली प्रकार समझ में आता है, कक्षा की पढ़ाई रोचक बन जाती है, अर्थात इसका विकल्प डी सही होगा, ये सभी विकल्प सही हैं। ठीक है, तो ये मैंने आज इस वीडियो में पचास प्रश्न लिए हैं। आप इस वीडियो को बार बार देखिए, इससे आपको एक अभ्यास हो जाएगा कि आपको शिक्षण अभिरुचि के प्रश्न किस तरह हल करने हैं, ठीक है। देखिए बच्चों, आप लोग कोई भी जो जो एस्पिरेंट है, जो एलटी भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, तो वो अगर ये सोच रहे हैं कि उनका विषय में बहुत कमांड है, सब्जेक्ट में बिल्कुल कमांड है, तो वो उस परीक्षा को क्वालिफाइड कर लेंगे, ऐसा नहीं है। आपको इन तीस प्रश्नों को भी हल करना होगा और मेरिट जब बनेगी आपकी तो आपके सब्जेक्ट और ये साथ में शिक्षण अभिरुचि को मिलाकर ही बनेगी, ठीक है। तो आप किसी भी क्षेत्र जो आप अगर तैयारी करते हैं तो उसके सिलेबस का जो कोई भी भाग है आपको उसको इग्नोर नहीं करना है, क्योंकि मेरिट जो है एक नंबर से भी रुकती है, एक नंबर से आपकी जॉब रुक रुक जाएगी, आपकी ज़िंदगी रुक जाएगी। तो आपको एक एक नंबर के लिए, एक एक अंक के लिए आपको संघर्ष करना है, तब आप अपने पैरों पर खड़े हो पाएंगे, ठीक है। तो किसी भी भाग को इग्नोर ना करें, आपको सब्जेक्ट की तैयारी करनी है, सब्जेक्ट की तैयारी भी करें और शिक्षण अभिरुचि को भी आपने देखना है, उसकी भी तैयारी करनी है, ठीक है। तो जब दोनों को साथ में दोनों की तैयारी करेंगे तो दोनों पर अगर आपका कमांड होगा तब आप प्रश्न पत्र को हल कर पाएंगे और आपके अच्छे मार्क्स आएंगे और आपकी मेरिट अच्छी बनेगी, तब आपका चयन होगा, ठीक है। तो ये आज इस वीडियो में मैंने पचास प्रश्नों को लिया है, तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और ये आपके काम आएगा। आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए, आपकी अच्छी तैयारी हो जाएगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ वो आप तक तुरंत पहुँचे। बाकी की जानकारी मैं आपको अगले वीडियो में दूंगा। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपनी तैयारी को जारी रखिए। बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको। धन्यवाद।